राजस्थान में बारिश की वजह से सब्जियों के दाम आसमान छू रहे हैं। हाल ये हो गया है कि सब्जी मंडी में सब्जियों के मुकाबले फल सस्ते हैं। बारिश ने घरों की रसोइयों का खर्चा बढ़ा दिया है। नमस्कार, Janta Darbar News में आपका स्वागत है। मैं हूँ ज्योति राघव। प्रदेश में सियासत और बारिश के चलते कयासों का बाजार गर्म है। ये जानने से पहले हमारे Janta Darbar News चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कीजिए और खबर के अंत तक बने रहिए। बारिश ने घरों की रसोई का खर्चा दो से चार हजार तक बढ़ा दिया है। बारिश की वजह से सब्जियों के दाम आसमान छू रहे हैं। टमाटर सौ रुपए से लेकर एक सौ बीस रुपए प्रति किलो तक पहुंच गया है। अरबी, भिंडी और टिंडे जैसी सब्जियां भी 80 से 100 रुपए प्रति किलो के हिसाब से मिल रही है। वहीं स्थानीय सब्जियों की बात करें तो उनके दाम भी आसमान पर है। इनमें राजस्थान के मारवाड़ इलाके में उगने वाली ककड़िया 40 से 50 रुपए प्रति किलो बिक रही है। ग्वार फली का भाव 150 से 225 रुपए प्रति किलो तक पहुंच चुका है। राजस्थान में फलों के मुकाबले सब्जियों के भावों में रोजाना इजाफा हो रहा है। ज्यादातर सब्जियां बाहर से आती है। आवक में कमी होते ही भाव बढ़ जाते हैं। सब्जियों के बढ़े दामों ने फलों की वैल्यू कम कर दी है। आमतौर पर जहां फल महंगे और सब्जियां सस्ती होती हैं, लेकिन अभी उल्टा हो रहा है। बाहर से आने वाली सब्जियों में गुजरात से फूल गोभी, पत्ता गोभी, परवल, शिमला मिर्च, घिया, बैंगन और तोरई आती है। उधर नासिक से टमाटर और प्याज, रतलाम से खीरा और देशी मिर्च, पंजाब और यूपी से अरबी और लौकी आते हैं। इन सभी जगहों से जरूरत का आधा यानी 50% माल ही पहुंच पा रहा है। बारिश के चलते इन दिनों सब्जियां फलों से अधिक रेट पर बिक रही है। आमों की बम्पर आवक के कारण 50 रुपए प्रति किलो के भाव से आम मिल रहे हैं। पपीता 40 से 50 रुपए और केले 35 से 40 रुपए प्रति किलो के भाव से मिल रहे हैं। इन भावों के होते हुए ग्राहक मोल भाव कर कीमत कम करवा लेता है। विक्रेता कम कीमत में भी फल बेच देता है, लेकिन सब्जियों के साथ ऐसा नहीं है। यही वजह है कि इन दिनों सब्जियों के मुकाबले फलों की बिक्री अधिक हो रही है। सब्जियों फल मंडी के भावों के जानकार बताते हैं कि इन दिनों पंजाब, यूपी, गुजरात और नासिक आदि इलाकों में बारिश हो रही है। इसी वजह से सब्जियों की आवक कम हो रही है। इसके अलावा चातुर्मास में सावे होने की वजह से भी सब्जियों की मांग में काफी इजाफा नजर आ रहा है। इसकी वजह से सब्जियों के दाम लगातार बढ़ रहे हैं।